अगली ख़पर करूख कर लेते हैं सुप्रीम कोट से अर्विन केजरिवाल के बेल मिलने पर आइंडियाई गडबंदन के ही नेता संदीब दिक्षित ने सवाल उठाए हैं उन्होंने कहा कि केजरिवाल को जिस आधार पर बेल मिली है उससे वो सहमत नहीं सिर्फ चुनाव होने के आधार पर बेल मिलने से गलत संदेश जाएगा तो कॉंग्रिस के ही नेता है, जो सवाल उठा रहे हैं, अर्विन केज रिवाल को बेल मिला, इस बेल पर सवाल उठा रहे हैं, आईएंडियाईए गडबंदन के ही नेता है संदीब दिक्षित, जिन्होंने सवाल उठाया है, शेला दिक्षित के बेटे हैं, उनका कहना है कि कि आधार पर बेल मिलना यह गलत है, जिस आधार पर बेल मिला है उस आधार से वो संदोश्च नहीं है. और बलकि जितने भी नेता लोग, कहीं भी जेल में है, सबको मिलनी चाहिए, वोग यह हर किसी की ज़रुवात हुती है यह कैम्पेइन में, वो चाहिए दो लोगों को प्रवावित करे करे, या दो लाग को करे, या दो करोड को करे, फिर तो बेल मिलनी चाहिए, अइच्छी बात है कि वो बेल मिली है लेकिन जो एक बड़ा सवाल है कि जो में केस में जो बेल की बात है उसको भी सुप्रेम को को कंसेडर करना है चीज कारण से मिली वो कारण मेरे खाल से गलत है यह कि किसी के व्यावसाय के कारण उसको मिले तो जैसे आपने का फिर किसान को क्यों नही डाक्टर को क्यों नहीं, न्यूजमैन को क्यों नहीं, चपरासी को क्यों नहीं, गार्ड को क्यों नहीं, फौजी को क्यों नहीं, पुलिस वाले को क्यों नहीं, हर किसी का वियावसाय महत्वपूर्ण होता है, और कोट ने अगर ये बात लिये कि पांच साल में एक बात चुन मुहबतपुर पैसा थाना शेत्र के गाउं में लव जहाद का मामला सामने आया महाराश्टर के मुंबई की एक युवती को मुस्लिम युवक ने प्रेम जाल में फसा कर शारीरिक शोशन किया बेटी पैदा होने के बाद अब आरोपी पेडित फरार है आरोपी फरार है लड़की से शादी की शारीरिक संबंद बनाए पीडिता के मुदाबिक तीन महीने पहले आफ़ाग उसे छोड़कर पौशामी आगया पीडिता ने केस दर्श कराया है कि अधर निश्य मुझे यह लड़का मुंबाइश काम पर बुलाता है और बुला कि वहापी मेरे सथ रिलेशन्शिप बनाया और उसकी बाद ना यह मेरे बच्चा हर दोई में मेरे पैट में रुख गया था पिर यह मेरे साथ मुंबाइश जाकर चार साल वहापे लगा थ करता है तो अब यह दो मैना हुआ सरभाग के इधर आया गाओ में मुझे बोला कि मैं जाके आता हूं घूमनी के लिए जा रहो आजनी की बाद लड़की देखा शादी के लिए सबाइब लगया है बहार जाने का भी प्लैनिंग अगरा हो गया तो मुझे मेरे बच्ची को मुझे मालूम पड़ा तो मेरे बच्ची को हाट का प्रॉब्लम ही मैंने इसको इलाज वगरा में अपने पैसे से करवा जब मैं उनको फोन किया उनकी घर पर बता तो घर वाले मुझे बहुत गाली गलश करने लगा तो फिर मैं मुंबाई से बच्ची को लेकि इधर आई पकार में मिला था उसके गले और चेहरे पर चोट के निशान थे गांवालों ने हाथसा मानते हुए शव को दफना दिया था लेकिन अगले दिन दस साल के चिराक का शव भी उसी मकान से मिला पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के मताबिक चिराक की मौत गला दबाने से हुई जिस तीन साल की डेथ हो गई थी और उसका कबर से इनके पिता के अप्लिकेशन पर डियम सामने आदेश कहा है कि इनकी कबर से फिर से डेड़ बाडी निकाली जाए जाए इसी के लिए आज यहां सभी लों पठा हुए डेड़ बाडी निकाली गई है और पोस्ट मारटम के पूशना पर आरपी एफ और जी आरपी ने कारवाई कि इन लोगों के पास से बच्चों को ले जाने का कोई वैत प्रमाण पत्रू नहीं मिला और ना ही इन बच्चों के साथ इनके माता-पिता या परिवार का कोई और सदस से था पूश्टाश में पता चला कि राजस्ता और उत्राखंड ले जाए जा रहे थी ये बच्चे सभी बच्चों को प्रयागराज जंक्शन पर उतारा गया एजेंट्स के चेक ग्रुप के साथ ये बच्चे ट्रेन से जा रहे थे रेलवे सुरक्षा बल की ओर से ओपरेशन आहट के तहट इन बच्चों की सुराग लगी थी और इन बच्चों को सकुषल चंगल से छोड़ा लिया गया बच्चों को बाल कल्याण समिती प्रयागराज के समक्ष पेश किया गया जहां इन्हें देखरेक और काउंसलिंग की जा रही है रेलवे सुरक्षा बलद्वारा काफी दिनों से सूचना इकटा की जा रही थ एटा जिले में पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी जहां पुलिस ने एक गाड़ी चोर गिरों का परदा फाश किया पुलिस ने गैन के आठ शातिर चोरों को गिरफतार किया और इनके कब्जे से चोरी की ग्यारा बाइक एक अवैर तमंचा और दो जन्दा कार्टू उस जब्त किये पकड़ेगा युगक सस्तिदामों पर चूरी की गाड़ियां पेचा करते थे अपने महंगे शॉक पूरा करने के लिए ये चूरी की बारदात को अन्जाम देते थे आज थाना कोतवाले देहाद और एंटी थेफ्ट वेहिकली टीम गवारा जो है एक संजुक कारवाई के गए जिसमें कुल आठ अवियुक्तों को गिरफतार किया गया है और इनके कब्जे से कुल 11 मोटर साइकले बरामग दिए और तबंचा भी बरामग दिए और इनके एक सातिर गैंग है जो आसपास की जन पदों में मोटर साइकल चोरी की घटनाए कर रहा था इसलिए राजा नाव का वह साती रफियुक्त है जिसके उपर अब तक 9 मोपद में कायम होने की सुछना पलिस को मिन चुपी है दरमरोहा में बिजली विभाग के सस्पेंट जई ने जहर खा लिया हालाद बिगड़ने पर परिवार वाले अस्पताल ले गया जहां डॉक्टर स्नो निम्रत घोशित कर दिया मामला पुश्कर नगर कॉलोनी का है किराय की मकान में जई परिवार के साथ रहते थे बताय ज़ारा कि सस्पेंट होने के बाद परिशान चल रहे थे और इसी बीच ये कदम उठाया जाता है कि आपके भाई ने कुछ खा लिया रात पर दो बजे आने के बाद साधन नी मेला तो हम सुभे तक पहुँचे तो यहां जब हम आये तो आने के बाद हमने देखा कि हम पूरा स्टाफ बिजली वाका कड़ा था तो उनसे बात चीत हुई बात चीत हुई तो ये ची जेघ्साब भी है जेघ्साब भी बोल रहे हैं तुक जहरीला पड़ा लní आ है और यही बता रहे हैं कि जहरीला पड़ा है तुक यह अरूं के यह ब्रेक के लिए खबरों का सिलस्ल Enrico